England के Birhingam में चल रहे कॉमनवेल्थ गेम के 5 दिन पूरे हो चुके हैं। गेम्स के पांचवें दिन यानी कि 2 अगस्त को भी भारतीयों का जलवा बरकरार रहा। भारतीय खिलाड़ियों ने गेम्स के पांचवें दिन अपना जलवा बिखेर कर पदक तालिका में 4 पदक और जोड़ दिए हैं। कुल मिलाकर अब तक भारत को 13 मेडल मिल चुके हैं। भारत के लिए कॉमनवेल्थ गेम्स के पांचवें दिन भारतीय खिलाड़ियों ने 4 मेडल जीता, जहां भारत को 2 मेडल गोल्ड के और 2 मेडल सिल्वर के प्राप्त हुए, जिसमें से खिलाड़ियों ने एक मेडल लॉन बॉल में, एक मेडल टेबल टेनिस में जीता और इसके साथ ही एक मेडल Weightlifting और एक मेडल बैडमिंटन में हासिल कर शानदार जीत दर्ज कराई। इस जीत के बाद भारत के कुल मेडल की संख्या अब 13 हो गई है, जिसमें से 5 गोल्ड, 5 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल अब तक भारत को मिल चुके हैं, जिसमें से 8 मेडल Weightlifting के खेल में भारतीय खिलाड़ियों ने जीता। वहीं दूसरी तरफ जूडो में भारत को एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल मिला है। इसके साथ ही एक मेडल टेबल टेनिस और एक बैडमिंटन और एक लॉन बॉल में मिला है। बता दें कि कॉमनवेल्थ गेम्स के पांचवें दिन भारतीयों ने 2 गोल्ड और 2 सिल्वर जीतकर भारत को 6वें स्थान पर पहुंचाकर इतिहास रच दिया है। भारतीय खिलाड़ियों ने मंगलवार यानी कि 2 अगस्त लॉन बॉल्स के वीमेन्स फोर्स इवेंट में भारत ने साउथ अफ्रीका को हराकर गोल्ड जीता। इसके बाद मेंस टेबल टेनिस टीम में फाइनल में सिंगापुर की टीम को हराकर शानदार जीत दर्ज की। वहीं भारत और मलेशिया के बीच हुए बैडमिंटन के मिक्स टीम इवेंट के फाइनल में मलेशिया से हार झेलने के कारण भारत को सिल्वर मेडल से ही काम चलाना पड़ा। वहीं Weightlifting मेंस गेम में भारत के विकास ठाकुर ने 96 kg की कैटेगरी में सिल्वर जीता।